जलगाओ जिले में सरकारी अस्पतालों के हालात बद से बदतर हो रहे हैं ग्रामिन अस्पतालों में तो हालात बताने जैसे भी नहीं है जलगाओ के चोपड़ा के ग्रामिन अस्पताल का जहां मरीजों के हाल बेहाल है सरकार मरीजों को खाने की ववस्था करती है किन्तु यहां सब गोल माल है मरीजों तक खाना पहुंचता ही नहीं है मरीजों का कहना है कि उन्हें दवाईया भी सही समय पर नहीं दी जाती है कितिनी दवाईया तो उन्हें बाजार से खरीद कर लानी पड़ती है मरीज जिला अस्पताल के सिविल सर्जन से गुहार लगा रहे हैं कि वो इस और ध्यान दे और उचित एक्षन ले ताकि मरीजों की जान में जान आ सके चोपड़ा सा संदीप पाटिल की रिपोर्ट इंडिया आप तक न्यूस के लिए